तो मैं बरेली से बिलोंग करता हूँ एंड बरेली में जब मैंने ऑफलाइन कोचिंग करना स्टार्ट किया था तो मेरे साथ जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम था ये था कि यार मेरे पास कोई मेंटर नहीं था, कोई भैया नहीं था मेरे को बताने के लिए कि तुम यार ये चैप्टर कर रहे हो, इसमें ये गलती है, ये मटेरियल करो या कुछ करो, कोई नहीं था बताने वाला। और इसका जो अल्टीमेट रिजल्ट निकल के आया वो ये निकल के आया कि जब मेरा एग्जाम हुआ फाइनल और जब मेरा रिजल्ट आया तब मेरी आंखें खुली हैं कि भाई ये मैं गलती कर रहा था। अगर मेरे टाइम में एक संकल्प भैया होते तो शायद मैं आईआईटी में होता। आज के दिन आपके साथ वही फेज में आप चल रहे हो जिस फेज में मैं चल रहा था जब मेरा 80 परसेंटाइल आया था। सब कुछ अच्छा चल रहा था, प्रिपरेशन अच्छी चल रही थी, हर एक चीज़ बढ़िया चल रही थी, क्वेश्चंस हो रहे थे, सब कुछ कर रहा था मैं, बट फिर भी वो 80 परसेंटाइल क्यों रहा था? तो इस समय आपका जगना बहुत ज़रूरी है। जो भी बच्चे वीडियो देखेंगे, ठीक है, निन्यानवे परसेंट बच्चा ये वीडियो देखने वाला सेलेक्ट नहीं होगा, मैं आपको आज बता दूं। और हर क्लास में, आपके क्लास में भी जितने बच्चे पढ़ रहे हैं ना, 98 से 95 परसेंट बच्चा सेलेक्ट नहीं होगा। आईआईटी JEE में कोई आईआईटी एनआईटी ट्रिपल आईटी नहीं पहुंचेगा, मैं आज आपको बता दूं। पिछले साल दस लाख साठ हज़ार ऐसे बच्चे थे जो किसी भी आईआईटी एनआईटी ट्रिपल आईटी में नहीं पहुंचे थे। प्रिपरेशन क्या वो नहीं कर रहे थे? प्रिपरेशन तो सब कर रहे हैं भाई। आज के दिन मेरे को एक स्टैट पता लगा था, एक बहुत बड़ी कोचिंग है ऑफलाइन, नाम नहीं लूंगा, वहां पर आज के टाइम में तीन लाख बच्चा पढ़ रहा है, चार लाख बच्चा पढ़ रहा है। तो भाई पढ़ाई तो इतने सारे बच्चे कर रहे हैं, फिर सेलेक्ट इतने से ही क्यों होते हैं? क्योंकि वो सही टाइम पे जग जाते हैं। अब ये वीडियो कोई मोटिवेशनल वीडियो नहीं है, ये वीडियो कोई व्यूज़ के उससे नहीं बनाई गई है, ठीक है। ये वीडियो केवल और केवल मेरी वन टू वन टॉक है, अपने बड़े भैया की तरह समझ लेना मुझे। और कुछ बातें मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ जो कि आपकी प्रिपरेशन को इस समय अफेक्ट कर रही होगी। पहली चीज़, इस समय लेक्चर देखने में बहुत मज़ा आ रहा होगा, मैं बता रहा हूँ बहुत मज़ा आता है। फिजिक्स का लेक्चर चल रहा है राजवंत सर का, फिजिक्स का लेक्चर चल रहा है भाई किसी भी टीचर का, मैं कह रहा हूँ राजवंत सर का तो मुझे भी बहुत पसंद है लेक्चर, इसलिए मैं बोला। किसी भी टीचर के लेक्चर चल रहे हैं, लेक्चर देखने में बहुत मज़ा आ रहा होता है। लेक्चर में जब टीचर क्वेश्चन सॉल्व कर रहा होता है तो सब कुछ दिख रहा होता है, सब कुछ हो रहा होता है। बट जब आप क्वेश्चन खुद सॉल्व करने आते हो और खुद जब आपसे सॉल्व नहीं होते हैं, फिर आप शीट बंद करके बैठ जाते हो, अगला लेक्चर देखने लगते हो। भाई मत करो प्लीज़। लेक्चर अगर आप बिना क्वेश्चन करे कर रहे हो तो भाई आप अपना टाइम भी बर्बाद कर रहे हो, लेक्चर भी बर्बाद कर रहे हो, और उस टीचर के ऊपर भी आप भाई थोड़ा रहम करो यार। उस वो टीचर इतनी मेहनत से आपको ये कंटेंट पढ़ाना चाह रहा है जिससे आपके सवाल बने। तो मेजर बच्चा आज के टाइम पे क्या कर रहा होगा भाई, नोट्स में लगा होगा, थ्योरी करने में लगा होगा, लेक्चर कंप्लीट करने में लगा होगा, बैकलॉग कंप्लीट करने में लगा होगा, सिलेबस कंप्लीट करने में लगा होगा। भाई हो जाएगा सिलेबस, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो चैप्टर तुम कंप्लीट कर रहे हो उसके मिनिमम 60 से 70 मेंस लेवल के क्वेश्चन और 40-50 एडवांस लेवल के question plus previous year question अगर नहीं कर रहे हो भाई खत्म हो, खत्म। चैप्टर में आपके थ्योरी नहीं पूछी जाएगी, आप बोर्ड में हो सकता है बहुत अच्छे नंबर ले आओ इसको करके, पर जेई में आप उड़ जाओगे। और यही फेक स्टडी होती है। पढ़ने में बहुत मज़ा आएगा आपको, लेक्चर देखने में बहुत मज़ा आएगा फिजिक्स मैथ के, यार भाई सब चीज़ें दिख रही हैं, बहुत विजुअलाइज हो रहा है, फील हो रहा है। पर सबसे पहले आप अगर सवाल नहीं बना पा रहे हो, आप बहुत बड़ी गड़बड़ कर रहे हो। तो भाई अगर नहीं कर रहे थे ये, प्राइम फोकस अपना क्वेश्चन पर मारो, जितना सवाल करोगे उतना बेटर हो। दूसरी चीज़, सुनते जाना यार, देखो भाई मैंने वीडियो ज़्यादा प्लान नहीं करा है, बस वही बातें हैं जो यार हम बच्चे को बताना चाहते हैं और सुनते जाना बस। दूसरी चीज़, आज के टाइम पे अगर तुम दिन में अपना 10 से 12 घंटे की पढ़ाई नहीं कर रहे हो तो यार तुम बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। मैं ये भी मान के चल रहा हूँ कि स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, आप स्कूल में भी कोशिश करो यार कुछ टाइम निकालो, एक डेढ़ घंटा दो घंटे का, जहाँ अपने नोट्स रिवाइज कर सको, जहाँ पर अपनी हो सकता है कोचिंग की डीपीपीज कर सको, लेकिन टाइम ज़रूर निकालो। और अगर आपको जानना है कि यार 16 घंटे मैं कैसे पढ़ूँ, मैं एक वीडियो लगा दूंगा पिन कमेंट में, देख लेना, जहाँ पर मैंने बहुत प्रैक्टिकल मेथड्स बता रखे थे कि आज के टाइम पे इस समय के आपकी स्थिति के हिसाब से आप कैसे 16-14 घंटे की पढ़ाई अभी भी कर सकते हो, ठीक है। तो अपना 100% दो इस समय, कुछ भी आपको पीछे नहीं छोड़ना, ये नहीं सोचना बहुत टाइम है एंड में आके देखेंगे। भाई जो तुम सोचते थे ना अपने दिमाग में कि एक टाइम आएगा जहाँ पर मैं अपना 100% दे रहा हूँ, बिल्कुल बढ़िया वाला फोड़ रहा हूँ, वो टाइम आ चुका है, वो टाइम आ चुका है और अब शुरू कर दो भाई जो भी तुमने सोच रखा था। तीसरी चीज़, आज के टाइम पे बहुत सारे बच्चे हैं जो मटेरियल्स पे स्विच कर रहे हैं। भाई मैं पीडब्ल्यू का मॉड्यूल सॉल्व कर लूँ कि यार मैं एलन का मॉड्यूल मेरे को मिल गया टेलीग्राम से कहीं से, वो मैं सॉल्व कर लूँ, कि रेजोनेंस का मॉड्यूल मिल गया, कि JEESankalp की शीट मिल गई। भाई एक मटीरियल पर स्टिक करो प्लीज़, ये वो टाइम है जब आपको एक मटीरियल पर स्टिक करना पड़ेगा। किताबें बहुत सारी हो सकती हैं आपके पास, मटीरियल बहुत सारा हो सकता है, नहीं मैटर करता है। एक मटीरियल 100% सॉल्व करोगे वो ज़्यादा 100 टाइम्स बेटर है उस तरीके में कि आप बहुत सारा मटेरियल 50-50% सॉल्व कर रहे हो, ठीक है। तो एक मटेरियल पर स्टिक करो और मटेरियल चूज करने का सबसे बेहतरीन तरीका है कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के बेसिस पर ही जज करो कि क्या आपका मटेरियल जो आप सॉल्व कर रहे हो उससे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस बन रहे हैं कि नहीं बन रहे हैं। तो ये आपका जजमेंट का तरीका होना चाहिए, ठीक है। JEESankalp पे हमने जो शीट्स डाल रखी हैं जेईई मेंस लेवल की, वो मैं कभी नहीं बोलता कि केवल और केवल वो शीट आप कर लो, आप अपना मटेरियल छोड़ दो। वो शीट्स इस तरीके से बनाई गई हैं कि आप अपना मटेरियल जो भी सॉल्व कर रहे हो उसके साथ में एडिशनल अगर वो आप 30-40 क्वेश्चन और सॉल्व कर लेते हो तो आप जेईई मेंस लेवल पे 100% रेडी हो जाओगे। वो एक टेस्ट के तरीके है आपके लिए, ऐप पर आप देख सकते हो। चौथी चीज़, मॉक टेस्ट स्किप मत करो भाई कोचिंग के। कोचिंग के बच्चे बहुत मॉक टेस्ट स्किप कर रहे होते हैं कि भैया हमारा सिलेबस नहीं हुआ है तो हम मॉक टेस्ट नहीं देंगे। भाई अगर तेरा सिलेबस नहीं हुआ है तो तेरा जितना सिलेबस हुआ है तुम उतने से ही मॉक टेस्ट देकर आ जाओ और अपना जजमेंट केवल ये करना कि जो क्वेश्चंस मेरे को आते थे क्या मैं वो सारे क्वेश्चन सही करके आ सका। मान लो मेरा टेस्ट है आइसोमेरिज्म और जीओसी का, पर मेरे को सिर्फ जीओसी आता है, आइसोमेरिज्म नहीं आता, तो भाई क्या मैं सारे क्वेश्चन जीओसी का ठीक करके आया हूँ? तो कोचिंग के टेस्ट कभी मिस मत करो। और अगर आप मिस कर रहे हो रेगुलरली, आपका कोर्स बहुत पीछे चल रहा है भाई, अगर तुम JEESankalp की टेस्ट सीरीज दी हो तब तो इशू नहीं आएगा, क्योंकि वहां पर आप अपने पेज से टेस्ट दे सकते हो। चैप्टर वाइज टेस्ट है, easy medium hard, full test है, मॉक टेस्ट है, हर चीज़ आप वहां पर दे सकते हो। वहां पर तो आप अपने पेज, लेकिन बहुत सारे बच्चे कोचिंग के टेस्ट देते हैं तो यार वो मिस मत करो। मॉक टेस्टिंग अगर आप नहीं करोगे आपको बैठना नहीं आएगा भाई, 3 घंटे कैसे बैठते हैं टेस्ट के अंदर, बायोलॉजिकल क्लॉक कैसे एडजस्ट करते हैं, टेस्ट में कभी-कभी क्वेश्चन नहीं बनते तो उस चीज़ से कैसे डील करा जाता है। अगर वो इन्वायरमेंट में आप नहीं बैठोगे, आप चाहे कितना तैयारी कर लो, अगर आप खुद को प्रेजेंट नहीं कर पाओगे जेई के एग्जाम में, आप कहीं नहीं पहुंच सकते, ठीक है। और आखिरी चीज़, कितना भी आप जेई के लिए तैयारी कर लो, कितना भी कुछ कर लो, लेकिन अल्टीमेटली एक चीज़ समझ के चलना यार, यहाँ पर आईआईटी JEE में आईआईटी एनआईटी ट्रिपल आईटी मिलने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि आपको कोई रिग्रेट ना रह जाए तैयारी के बाद में। ठीक है, ये ये बात आप समझ के चलना कि कोई रिग्रेट ना रह जाए कि यार साला मैं हो सकता है कि और बेट, बेटर कर सकता था अपने जेई के अंदर या और ज़्यादा एफर्ट मार सकता था, ये चीज़ ना रह जाए। बस इस चीज़ का आप ध्यान रखना कि यार मैं अपना सौ प्रतिशत दे रहा हूँ कि नहीं दे रहा हूँ, जितना आप फुलेस्ट दे सकते हो इस समय वो दो भाई, यही वो टाइम है और स्टार्ट कर दो। बच्चे इस समय बहुत डिस्ट्रैक्टेड हैं और अगर इस वीडियो को देखकर 10-5 बच्चे भी अगर आप तैयारी स्टार्ट कर दिए ना उस लेवल पे कि भाई आपने सोच लिया कि यार अब मेरे को छः महीने रगड़ के पढ़ाई करनी है, भाई तुम्हारा जेई क्लियर हो जाएगा चाहे कुछ हो जाए। और वो बच्चे जो बार बार सवाल करते रहते हैं ना कि जेई क्रैक करने के लिए आ, क्या सफिशिएंट टाइम अभी हमारे पास है कि नहीं है, भाई हंड्रेड परसेंट सफिशिएंट टाइम है। एक ड्रॉपर अगर किसी भी इलेवन ट्वेल्थ के बच्चे को लगता है ना कि उसके पास सफिशिएंट टाइम है कि नहीं है, एक बार आप ड्रॉपर्स बैच में जाओ और तब आप देखना कैसे चार महीने के अंदर इलेवन ट्वेल्थ दोनों निपटाया जाता है और बच्चे निपटा के अपना अच्छा परसेंटाइल स्कोर करते हैं। ठीक है, तो अपना सौ प्रतिशत दो। ये चैनल आपकी हमेशा हेल्प करने में लगा रहता है, हमेशा आपको बेस्ट एडवाइस पहुंचाने की कोशिश करता है और रॉ एंड रियल एडवाइस पहुंचाने की कोशिश करता है। सब्सक्राइब करना चाहो कर लो, बेल आइकन को प्रेस करना चाहो कर लो, अपना टारगेट स्कोर कमेंट करना। और अब मैं ऐसे वीडियोज़ आपके लिए लेके आ रहा हूँ जहाँ पर थोड़ा सा हमें वन टू वन बातें करनी पड़ेंगी। हर हफ्ते इस तरीके का वीडियो आ रहा होगा ताकि आप लोग के अंदर मोटिवेशन थोड़ा सा हाई रहे और आप अपनी पढ़ाई पर ट्रैक पर बने रहो। चलो, this is all from my side, Sankalp Jauhari signing off.